Hello my dear students, welcome you all to my YouTube channel M Ahmad study circle. आज के इस वीडियो में हम लोग new aster advanced class 3 से चैप्टर नंबर 12 पढ़ने जा रहे हैं, जिसका टाइटल है the elves and the shoemaker, बौने और जूते बनाने वाला। तो चलिए हम लोग इस चैप्टर को पढ़ते हैं और इसके line by line, word to word Hindi meanings को भी समझने की कोशिश करते हैं। Now that we know about the buying and selling process, let's read a tale about a shoemaker and his shoe store. अब जबकि हमें चीज़ों को ख़रीदने और बेचने के प्रोसेस के बारे में पता है, तो चलिए हम लोग एक स्टोरी पढ़ते हैं, एक कहानी पढ़ते हैं जो कि एक शू मेकर और उसके शू स्टोर के बारे में है, एक जूते बनाने वाले और उसके जूते के दुकान के बारे में है। Once upon a time there was a poor and honest shoemaker. एक समय की बात है कि एक गरीब और ईमानदार जूते बनाने वाला एक शू मेकर हुआ करता था। Who had worked hard all his life but wasn't rich at all. जिसने अपनी पूरी जिंदगी कठिन परिश्रम किया था, पूरी जिंदगी उसने हार्ड वर्क किया था, लेकिन वो कभी भी अमीर नहीं बन पाया, वो कभी भी धनी नहीं बन पाया। They made all kinds of shoes. और ये जो शू मेकर है वो हर प्रकार के, हर एक डिज़ाइन के जूते बनाया करता था। जैसे कि जूतों के कुछ डिज़ाइंस यहाँ पर दिखाए गए हैं, डिस्प्ले किए गए हैं, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आगे हम देखते हैं कि जो डायलॉग आया है शू मेकर का, इसको हम लोग बाद में पढ़ेंगे। पहले जो नीचे का स्टेटमेंट है वो हम देख लेते हैं। They were very poor. ये जो शू मेकर हैं और उसकी जो पत्नी है, इनका जो परिवार है वो बहुत ही गरीब है। ये लोग बहुत ही गरीब थे। No matter how hard the shoemaker tried, he couldn't save enough for more than just one piece of leather, enough to make only one pair of shoes. Basically यहाँ पर बताया गया है कि ये जो शू मेकर है वो चाहे जितना भी कोशिश कर ले उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, ये कभी भी उतना पर्याप्त पैसा नहीं बचा पाता जिससे कि वो इतना लेदर खरीद सके, इतना चमड़ा खरीद सके जिससे कि वो एक जोड़ी से ज़्यादा जूता बना सके। मतलब वो जूते बनाता था और उसे बेचता था और उससे जो कुछ भी पैसे आते थे उससे अपना परिवार चलाता था और जो कुछ भी पैसा वो सेव करता था, बचाता था, उससे वो इतना ही चमड़ा खरीद पाता था जितना जिससे कि वो सिर्फ जूतों की एक जोड़ी ही बना पाए। आगे हम देखते हैं, हम उस डायलॉग पे बाद में आएंगे।
Every evening he would cut out the leather and prepare it for the next day. हर शाम को shoemaker क्या करता था, चमड़े को काटता था और उसे अगले दिन के लिए प्रिपेयर करता था, अगले दिन के लिए तैयार करता था। So that he could start walking early in the morning, जिससे कि वो अगले दिन प्रातःकाल में ही, एकदम सुबह में ही अपना काम शुरू कर दे। He went to bed with a light heart. अब एक दिन क्या हुआ, जब वो सोने के लिए गया तो उसके दिल के अंदर काफ़ी सुकून था, वो हल्के मन के साथ बेड पर गया, सोने के लिए गया, because his conscience was clear and he had left his troubles to God. अब वो उस दिन सुकून के साथ सोने इसलिए गया क्योंकि उसकी अंतरात्मा को सभी चीज़ें स्पष्ट रूप से पता थी। उसका ज़मीर जो है वो जानता था कि वो सब कुछ ठीक कर रहा है, कहीं पर भी चोरी बेईमानी नहीं कर रहा है, और इस बात को उसका ज़मीर जानता था, इसलिए वो सारी की सारी परेशानियाँ, सारी की सारी जो मुसीबत, जो ट्रबल हैं, वो भगवान पर, अल्लाह ईश्वर पर छोड़ देता है और एक हल्के मन के साथ बिस्तर पर सोने के लिए जाता है। अब जैसा कि मैंने कहा कि हम लोगों ने ऊपर एक डायलॉग को छोड़ा था, पहले हम लोग उस डायलॉग को देख लेते हैं। shoemaker अपनी पत्नी से कहता है, wife, there is only one pair left to make, what shall we do now? क्योंकि ये कह रहा है कि देखो अब हमारे पास सिर्फ इतना ही चमड़ा, सिर्फ इतना ही लेदर बचा हुआ है जिससे कि हम जूतों की सिर्फ एक जोड़ी ही बना सकते हैं, अब हम लोग क्या करेंगे? तब यहाँ पर उसकी पत्नी जो है वो उसे रिप्लाई करती है और कहती है, don't worry, आप चिंता मत कीजिए, we will work something out, हम लोग इसका भी कुछ ना कुछ कर लेंगे, हम इसका भी कुछ ना कुछ उपाय निकाल लेंगे। This night wasn't any different than any other night and the man soon fell asleep. जैसे कि ऊपर हमने पढ़ा कि इस रात को जब वो सोने के लिए गया तो उसका मन हल्का था और उसने सारी मुसीबत, सारी परेशानियां भगवान पर टाल दी थी, अल्लाह ईश्वर पर टाल दी थी। और यहाँ पर बताया गया है कि यह रात जो है वो बाकी किसी दूसरे रात से बिल्कुल भी अलग नहीं है। तो ये रात उस आदमी के लिए भी एक किसी दूसरे रात के जैसा ही एक नॉर्मल, एक ऑर्डिनरी नाइट है और उसको बहुत ही जल्द नींद आ जाती है और वो सो जाता है। When he woke up in the morning, he sat at his workbench and looked for the leather. अब क्योंकि वो रात में सोने जाता था और सुबह में ही प्रातःकाल में, क्योंकि उसने पहले ही चमड़ा को काट करके उसे प्रिपेयर कर दिया है कि वो अगले दिन उसका जूता बनाएगा, तो बिल्कुल उसी तरह जैसे ही वो जगता है वो अपने वर्क बेंच पर बैठ जाता है और वो उस चमड़े को ढूंढने लगता है, उस लेदर के टुकड़े को ढूंढने लगता है जिससे कि उसे जूते बनाने हैं। बट it was missing, लेकिन उसे चमड़े का वो जो पीस है, लेदर का वो जो टुकड़ा है उसे दिखाई नहीं देता क्योंकि वो कहीं गायब हो गया है। He stood in wonder in front of the counter. तभी उसे कुछ दिखाई देता है और वो एकदम हैरान होकर अपने काउंटर के सामने खड़ा हो जाता है। Instead he found a new pair of shoes. अब इसके बजाय कि उसे चमड़े का वो टुकड़ा दिखता, उसको वहाँ पर जूतों की एक नई चमचमाती हुई जोड़ी पड़ी हुई दिखाई देती है, ऑलरेडी मेड, जो कि पहले से ही बना हुआ था। He looked at how the shoes were made to see whether they had any faults, but no matter how carefully he looked, he couldn't find a single bad stitch. अब वो जूतों की उन जूतों की उस नई जोड़ी को अपने हाथ में लेता है और उसे बड़े सावधानी से देखने लगता है, ये देखने के लिए कि जिस तरह से इस जूते को बनाया गया है इसमें कहीं पर कोई गलती तो नहीं हो गई है, कहीं कोई फॉल्ट तो नहीं आ गया है। लेकिन वो चाहे जितनी भी सावधानी से, चाहे वो जितना भी केयरफुली उस जूते को देख ले, उस जूते में कहीं पर भी एक गलत तरीके से सिलाई नहीं हुई थी, उसमें कहीं पर भी कोई फॉल्ट नहीं था। तो वो जो जूतों की जोड़ी बनी हुई थी वो काफ़ी परफेक्टली उसे बनाया गया था, काफ़ी शानदार तरीके से उसे बनाया गया था, उसमें कहीं पर भी कोई गलती नहीं हुई थी। God, the shoes are made and so perfectly. अब ये देखकर ये जो शू मेकर है वो एकदम हैरान हो जाता है और कहता है, अरे भगवान, ये तो जो जूता बनाया गया है उसे काफ़ी परफेक्टली बनाया गया है, इसमें कहीं पर कोई गलती नहीं है। आप देख पा रहे हैं कि कैसे आंखें फाड़ फाड़ कर वो जूतों की इस नई जोड़ी को देख रहा है। The job was perfect, और जिस किसी ने भी जू, इन जूतों को बनाया था उसने अपना जॉब काफ़ी परफेक्टली किया था। And so the shoes were a masterpiece, और इसलिए ये जो जूते हैं वो एक मास्टरपीस थे। किसी भी कारीगर की सबसे बेहतरीन कारीगरी को हम उस कारीगर का मास्टरपीस कहते हैं। जैसा कि मानो कि ताजमहल जिन कारीगरों ने भी बनाया होगा वो उनका मास्टरपीस है। The shoemaker sighed because these shoes were so much better than his. अब जूतों की इस जोड़ी को देखकर शू मेकर जो है वो एकदम हैरान हो जाता है, वो गहरी सांसें लेने लगता है क्योंकि जूतों की ये जो जोड़ी है वो उसके द्वारा बनाए जाने वाली जूतों की जो दूसरी जोड़ियाँ होती हैं या जो दूसरा वो जोड़ा, जो दूसरा जूता वो बनाता है उससे कई गुना बेहतर ये वाला था। While the couple admired the pair, a group of boys walked into the shop. अब जब दोनों पति और पत्नी मिलकर इस जूते की नई जोड़ी की सराहना कर रहे थे, उसकी तारीफ कर रहे थे, उसकी प्रशंसा कर रहे थे, तभी लड़कों का एक ग्रुप जो है वो दुकान में आता है। आप देख सकते हैं तीन लड़के हैं और एक लड़का जो है वो बैम करके दरवाज़ा खटखटा रहा है।
और वो बोल रहा है काफ़ी मीन होकर, काफ़ी रूड होकर, काफ़ी बदतमीजी के साथ, let's see what this funny old man is selling. चलो देखते हैं ये बूढ़ा, ये बूढ़ा आखिर क्या बेच रहा है। Wow, these are lovely and fit you perfectly well. अब उन तीनों में से कोई एक लड़का उन जूतों को उठाता है और अपने पैर में लगाता है। अब क्योंकि वो जूता काफ़ी उसे परफेक्टली फिट होता है तो एकदम हैरान हो जाते हैं। The boys were amazed to see the pair of shoes. जूतों की उस जोड़ी को देखकर तीनों लड़के एकदम हैरान हो जाते हैं। They bought it immediately for twice the price the shoemaker usually charged. अब ये जो shoemaker है, जो बाकी दूसरे, अ, जूतों पे जो चार्ज लगाता है, उन, उसका जो कीमत लगाता है, उसके दोगुने प्राइस पर ये लड़के उस जूते को काफ़ी जल्दी इमीडिएटली ख़रीद लेते हैं, दोगुना दाम देकर। With the money he earned, the shoemaker bought twice as much leather as normal. अब जो कुछ भी पैसा इस जूते की नई जोड़ी को बेचकर शू, अ, shoemaker ने कमाए थे, उससे उसने जो नॉर्मली जो चमड़ा खरीदता है, मतलब पहले जो जितना चमड़ा वो खरीद कर लाता था, उससे दोगुना लेदर वो खरीद कर लाता है, क्योंकि इस, इस बार उसे दोगुने पैसे भी मिले थे। That meant he could make two pairs of shoes the next morning. अब क्योंकि इसके पास चमड़े का एक बड़ा सा टुकड़ा था, इसलिए वो अगले सुबह दो जोड़ी जूते बना सकता था। As usual, he cut out the leather and went to bed. बिल्कुल पहले की ही तरह उसने शाम को, अ, चमड़े को काटा, लेदर को काटा और काट करके प्रिपेयर करके अगले दिन के लिए वो बिस्तर पर सोने के लिए चला जाता है। The next morning he woke up to find that someone has done the work for him again. अब जब और वन सेकेंड <laughs> अब जब अगली सुब-, अ, सुबह वह जगता है तो वो देखता है कि एक बार फिर, एक बार फिर से किसी ने उसके लिए उसका काम कर दिया है। And two pairs of shoes were waiting on his workbench. और जूतों की दो नई जोड़ियाँ उसके वर्क बेंच पर पड़ी हुई थी, वहाँ पर रखी हुई थी। He was astonished by the faultless work that had happened overnight. और shoemaker ये देखकर हैरान हो जाता है कि कैसे सिर्फ एक रात में दो जोड़ी जूते, जूते जो है वो बनाए जा चुके हैं, और वो भी बिना किसी फॉल्ट के, बिना किसी गलती के। <clears throat> My goodness, how is this happening? ये shoemaker कहता है हैरान होकर कि अरे भगवान, ये कैसे हो रहा है। तभी उसकी पत्नी, उसकी पत्नी, उसकी वाइफ कहती है, Whoever is doing it has a heart of gold. कि जो कोई भी ये हमारे लिए कर रहा है वो बहुत ही दयालु है, वो बहुत ही काइंड हार्टेड है। हार्ट ऑफ गोल्ड का मतलब ये नहीं हुआ कि उन, उस, उनका दिल जो है वो सोने का है। यहाँ पर हार्ट ऑफ गोल्ड का मतलब होगा being kind and being, uh, loving, मतलब काइंड होना, दयालु होना।
Just then, no other than the king's man, uh, messenger walked in and spotted the perfectly sewn shoes in the counter. तभी क्या होता है कि राजा का जो मैसेंजर होता है, राजा का जो दूत होता है, वो इसके दुकान में चलकर आता है और उसकी नज़र काउंटर पर पड़े हुए इस परफेक्टली सिले हुए जूते पर पड़ती है। Oh, these are such fine pairs of shoes. My master and mistress would pay in gold for these pairs. और जूतों की उन दोनों जोड़ियों को देखकर वो हैरान हो जाता है और कहता है कि अरे ये तो बहुत ही कमाल के जूते हैं, मेरे मालिक और मेरी मालकिन इन जूतों की जोड़ियों के लिए तुम्हें सोने देंगे, तुम्हें सोने के सिक्के देंगे, तुम्हें गोल्ड में पेमेंट करेंगे। And just like that the two pairs were gone too. और फिर इसी तरह ये दोनों जूतों की जो जोड़ियां हैं वो बहुत ही जल्द बिक जाती हैं। The shoemaker would cut leather and go to bed. अब इस बार क्या हुआ कि फिर अगली बार shoemaker जो है वो लेदर को काटता है, चमड़े को काटता है, उसे प्रिपेयर करता है और सोने के लिए चला जाता है। The next day the shoes were ready. और अगले दिन फिर से जूता जो है वो बनकर तैयार होता है। This continued for quite a long time. और ये सिलसिला जो है वो काफ़ी लंबे समय तक चलते रहता है। So long that the shoemaker and his wife became not just well off but incredibly rich. और ये सिलसिला इतने लंबे समय तक चलते रहता है कि वो और उसकी पत्नी सिर्फ अमीर नहीं हो जाती बल्कि बहुत ही ज़्यादा अमीर हो जाते हैं। They had no problems of any sort. उनके पास अब किसी भी प्रकार की कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं थी। That they had enough money to live a wealthy life, क्योंकि उनके पास अब पर्याप्त पैसे थे कि वो एक लग्जूरियस, एक वेल्दी लाइफ स्टाइल मेंटेन कर सके, अमीरों की तरह अपनी ज़िंदगी गुजार सके। The queue outside the shop grew longer each day. और हर एक गुजरते दिन उसके दुकान के बाहर का जो लाइन है, उसके दुकान के बाहर का जो कतार है, वो लंबा होता जा रहा था, बढ़ता जा रहा था। ज़्यादा से ज़्यादा लोग अब उससे जूते खरीदने के लिए आते रहते थे। One day the shoemaker and his wife decided to see who was helping them. अब एक दिन shoemaker और उसकी पत्नी ये तय करते हैं कि हमें पता लगाना चाहिए कि आखिर वो कौन है जो हमारी मदद कर रहा है। I think I want to finally understand who comes every day and does my job for me. Shoemaker कहता है कि अब मुझे भी लगता है कि आखिरकार अब मुझे समझना चाहिए, ये पता लगाना चाहिए कि हर दिन हमारे घर कौन आता है और मेरे लिए मेरा काम करके चला जाता है। The workshop will be closed tomorrow so I can stay up all night. और वो कहता है कि कल जो है वो हमारा वर्कशॉप, हमारा दुकान जो है वो बंद रहेगा ताकि आज मैं पूरी रात जग सकूं, क्योंकि जब मैं आज पूरी रात जगूंगा तो फिर कल दिन में सोऊंगा, इसलिए कल हमारा दुकान जो है वो बंद रहेगा।
उसकी पत्नी कहती है I would keep some milk and cookies on the table. मैं आपके लिए टेबल पर कुछ दूध और खाने के लिए कुकीज़, बिस्किट्स रख दूंगी। They left a candle burning in the workshop. उन्होंने अपने वर्कशॉप में एक मोमबत्ती जलता हुआ छोड़ दिया so that they could see better, जिससे कि वो कमरे में होने वाली एक्टिविटीज़ को अच्छे से देख सके। And hid behind the curtain to see the kind angels. और वो पर्दे के पीछे छिप गए जिससे कि वो उन एंजल्स को, उन हेल्पर्स, उन मदद करने वालों को देख सकें। यहाँ पर एंजल्स का मतलब परियां नहीं होगा, यहाँ पर एंजल्स का मतलब होगा वो काइंड हार्टेड पीपल जो कि उनकी मदद कर रहे थे। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। At midnight the two elves came. अब जैसे ही मिडनाइट होता है, जैसे ही आधी रात होती है, दो बौने आते हैं, दो elves आते हैं, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। जैसे ही आधी रात होती है, दो बौने आते हैं। Elves मतलब बौने। They sat on the shoemaker's bench and started measuring and sewing and stitching so fast that their hands couldn't be seen. वे लोग उस shoemaker के बेंच पर बैठ जाते हैं और अपना काम शुरू कर देते हैं। वो लेदर को मेज़र करते हैं, उसे सू करते हैं और उसे इतना फास्ट सिलते हैं, इतना फास्ट स्टिच करते हैं कि उनका हाथ भी नहीं देखा जा सकता था। They didn't stop for a second until the shoes shone like diamonds. वे लोग तब तक नहीं रुके जब तक कि जूता बनकर एक हीरे की तरह जगमगाने नहीं लगा। मतलब वो लगातार काम करते रहे, वो लगातार काम करते रहे और आखिरकार जब जूता बन गया तो वो हीरे की तरह जगमगाने लगा, चमकने लगा। They finished before daybreak and disappeared into thin air. वे लोग सुबह होने से पहले उन्होंने अपना सुबह होने से पहले उन्होंने अपना काम ख़त्म किया और वो कहीं हवा में गायब हो गए। How kind they are! They have made us rich. Don't you think it would be a good idea to give them a gift? Shoemaker की पत्नी उससे कहती है कि ये लोग कितने दयालु हैं, ये लोग कितने काइंड हैं। क्या आपको नहीं लगता कि हमें उन्हें गिफ्ट देना चाहिए क्योंकि उन्होंने हमें अमीर बना दिया है? इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? shoemaker कहता है yes but what should we give them. हाँ, मेरा भी ख्याल नेक है, मैं भी चाहता हूँ कि हम लोग उन्हें गिफ्ट दें, लेकिन हमें उन्हें क्या गिफ्ट देना चाहिए? Their clothes were torn. It must be tough for them in this cold winter. Shoemaker की पत्नी कहती है कि जहाँ तक मैंने देखा कि उनके कपड़े जो हैं वो फटे हुए हैं, अब क्योंकि कड़ाके की सर्दी है और फटे हुए कपड़ों में उन्हें काफ़ी परेशानियां हो रही होंगी, तो हमें उन्हें कपड़े गिफ्ट करना चाहिए। Let's make new clothes and shoes for them. तभी shoemaker कहता है कि हाँ चलो हम लोग उनके लिए नए कपड़े और जूते बनाते हैं।
The two got the two got down to work और इस तरह से दोनों जो है वो एक साथ काम पर लग जाते हैं। They prepared shirts, waistcoats, trousers, coats and shoes. वे लोग शर्ट्स बनाते हैं, वेस्ट कोट्स बनाते हैं, पजामाज, ट्राउजर्स बनाते हैं, कोट्स बनाते हैं और जूते बनाते हैं। Then they left them on the bench for the elves और ये सभी चीज़ें बनाकर वे लोग बेंच पर उसे रख देते हैं, वहीं बेंच पर उसे छोड़ देते हैं। The next night the two hid again to see what the elves think about their gifts और अगले रात को ये दोनों पति पत्नी एक बार फिर से छिप जाते हैं जिससे कि वो देख सकें कि ये जो elves हैं, ये जो बौने हैं, उन्हें उनका गिफ्ट्स कैसा लगता है, वो अपने गिफ्ट्स को पसंद करते हैं या नहीं। When the elves came to work they couldn't find the leather. अब इस बार जब ये बौने काम पर आते हैं तो उन्हें वहाँ पर लेदर, वहाँ पर चमड़ा नहीं दिखाई देता है जिससे कि वो जूते बना सके। Instead there were clothes and shoes lying before them, बल्कि उसके बदले उन्हें वहाँ पर कपड़े और जूते पड़े हुए दिखाई देते हैं। They were delighted to see them. नए कपड़े और नए जूते को देखकर ये दोनों बौने जो हैं वो काफ़ी खुश हो जाते हैं। उनमें से एक कहता है, ओ the couple is so kind. अरे ये देखो, ये जो दो, ये जो जोड़ा है, ये जो कपल है, वो कितने काइंड हार्टेड हैं, कितने दयालु हैं। We have new clothes and shoes to wear. अब हमारे पास पहनने के लिए नए कपड़े हैं और जूते हैं। तो दूसरा कहता है, yes it was right to help them. हाँ, और हमारा उनका मदद करना बिल्कुल सही फैसला था। The elves put their clothes on and started dancing and singing. और इस तरह से दोनों elves जो है वो अपने कपड़े पहन लेते हैं और नाचने गाने लग जाते हैं। That night they left the house without working and never came back again. उस रात वे लोग बिना काम किए उस घर से चले जाते हैं और दोबारा कभी भी लौट कर नहीं आते। But the old couple lived happily and wealthily ever after. लेकिन ये बूढ़ा कपल जो है, ये दोनों पति पत्नी उसके बाद हमेशा खुशी से और काफ़ी लग्जरियसली एक अमीर फैमिली, एक अमीर परिवार की तरह अपनी ज़िंदगी बिताते हैं। और यहाँ पर ये हमारा छोटा सा खूबसूरत सा प्यारा सा इंटरेस्टिंग सा चैप्टर जो है वो ख़त्म हो जाता है। कुछ वर्ड मीनिंग्स जो कि इस चैप्टर में यूज़ किए गए हैं वो यहाँ पर मैं आपको फ्लैश कर देता हूँ, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन आपको कैसा लगा आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करेंगे और अगर आप चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।